ujjain में महाकाल के दर्शन करने पहुंचे कांग्रेस के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि अब बदलाव का समय आ गया है और प्रदेश में कांग्रेस की सरकार ही आएगी। पूर्व केंद्रीय मंत्री और madhya pradesh कांग्रेस के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ बुधवार को भगवान महाकालेश्वर के दर्शन के लिए ujjain आए। यहां दर्शन पूजन के बाद मीडिया से चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि madhya pradesh में अगली सरकार कांग्रेस की होगी और अब प्रदेश में बदलाव का वक्त आ गया है। इस दौरान कमलनाथ भगवा रंग में रंगे हुए नजर आए।
नहीं बना तो किसानों के लिए वो वाकई काफी भावांतर योजनाओं या अन्य योजनाओं में लगातार वो काफी काम कर रहे हैं।
ये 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 सब कह रहे हैं जब चुनाव के छह महीने बचे हैं। ये पिछले दस साल में क्यों नहीं बना, इसको लागू क्यों नहीं किया? आज ये कहने जा रहे हैं फिर से कलाकारी की राजनीति, गुमराह की राजनीति। इन्होंने तो कहा था हम किसानों का पचास हजार रुपए कर्जा माफ करेंगे, कोई कर्जा माफ हुआ? भावांतर की योजना के बारे में सोचे कितना बड़ा ये नाटक है।
मीडिया से कमलनाथ बोले कि आज प्रदेश में किसान वर्ग परेशान है, युवा बेरोजगार है और सीएम शिवराज घोषणाएं पर घोषणाएं करते जा रहे हैं। अब उन्हें घोषणा करना बंद करना होगा।
आज नौजवानों के बड़ी बड़ी यहाँ indore में करी इन्वेस्टमेंट समिट, इन्वेस्टमेंट समिट के बाद इतनी घोषणाएं हुई। आज जितने उद्योग madhya pradesh में लगते नहीं उससे ज्यादा उद्योग बंद हो जाते हैं और ये बड़ी बड़ी घोषणाएं, मैं तो कहता हूँ ये घोषणाएं बंद करें, अब तो जनता को हिसाब करें, घोषणा का समय खत्म हो गया।
इससे पहले कमलनाथ ने महाकाल मंदिर में विशेष पूजन अर्चन किया। उनके साथ कांग्रेस के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष जीतू पटवारी और पूर्व सांसद प्रेमचंद गुड्डू भी थे। कुल मिलाकर चुनावी बिगुल फूंकते ही अब कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने शिवराज सरकार पर चौतरफा हमले बोलना शुरू कर दिए हैं। Bureau report, MP news, Ujjain.